हेलो दोस्तों, इस वाली वीडियो में हम Prufer Code से ट्री जनरेट करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। तो सपोज करो कि हमें जो Prufer Code है वो गिवन है five five one eight three four five. तो ये हमारा Prufer Code है। चलो इसको हम नाम दे देते हैं एक, मान लो मैंने इसको नाम दे दिया पी। अब आप लोगों को एक बात याद होगी, ये मेरी पहली भी वाली वीडियो देखी होगी, उसमें भी मैंने बताया था कि अगर कोई लेबल ट्री है और उसमें नंबर ऑफ नोड्स या वर्टिसेस वो एन है, तो Prufer Code के अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने होते हैं, एन माइनस टू। तो अगर मैं इसका रिवर्स करूं कि अगर कोई Prufer Code है और उसमें number of elements small N है, तो हमारी जो इसकी करस्पॉन्डिंग लेबल ट्री आएगी उसमें नंबर ऑफ नोड्स या वर्टिसेस कितने होंगे, सिंपल है एन प्लस टू। तो हम इससे इजीली निकाल सकते हैं सबसे पहले कि हमारी जो लेबल ट्री बनेगी उसमें कितने नंबर ऑफ नोड्स होंगे। तो लेट्स सी कि इस, ये जो पी Prufer Code है इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं, one two three four five six seven. तो स्मॉल एन हमारा कितना है, सेवन। तो कैपिटल एन मतलब नंबर ऑफ नोड्स, हमारी ट्री के अंदर कितने नोड्स होंगे, N plus two which is seven plus two मतलब नाइन नोड्स। तो अब हमें ये तो क्लियर हो गया कि जो इस Prufer Code के करस्पॉन्डिंग लेबल ट्री होगी उसमें नंबर ऑफ नोड्स होने वाले हैं नाइन। तो जैसा मैंने आपको बताया था कि हमारी ट्री कैसी होती है, लेबल्ड, तो उसमें जो लेबलिंग होगी वो कहाँ से कहाँ तक होगी, वन से लेकर के नाइन तक। इतनी बात क्लियर है। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या है कि हमें इस Prufer Code में वो वाली नोट्स ढूंढनी है जो इस Prufer Code में नहीं है। हमारी नोट्स हैं तो वन से लेकर के नाइन तक, तो वन से नाइन तक में जो भी डिजिट इसके अंदर नहीं है वो हम मेंशन करेंगे अलग से। तो देखिए वन तो है, टू नहीं है तो मैंने टू अलग से लिख लिया, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स नहीं था तो मैंने सिक्स अलग से लिख दिया, सेवन भी नहीं था Prufer Code में तो सेवन भी लिख लिया, एट है और नाइन भी नहीं था तो नाइन लिख लिया। अब हमें कैसे पता कि वन से नाइन तक ही जाना है, वो मैंने आपको बता दिया है कि नंबर ऑफ नोड्स है उतना ही तो देखेंगे। तो इस वाली एरो को मान लो मैंने नाम दे दिया आर। तो अब यहाँ से कहानी शुरू होती है। हमें करना क्या है कि अपने इस वाले Prufer Code का फर्स्ट एलिमेंट लेना है, और ये जो आर बनाया है, इसका फ़र्स्ट एलिमेंट लेना है। जो इम्पोर्टेंट चीज़ जो नोट करने की है, वो ये है कि आर जो है, उसके एलिमेंट्स हमेशा कैसे होने चाहिए? असेंडिंग मतलब छोटे से बड़े होने चाहिए। टू, सिक्स, सेवन, नाइन, इस वाले क्रम में होने चाहिए। तो हम क्या करेंगे? Prufer Code का फ़र्स्ट एलिमेंट और इस आर का फ़र्स्ट एलिमेंट, इन दोनों के नोड बनाएँगे और उन दोनों को एक एज से कनेक्ट करेंगे। तो क्या बनेगा? हमें क्या करना है? फ़र्स्ट एलिमेंट कितना है? फाइव और सेकंड और इसका आर का फ़र्स्ट एलिमेंट कितना है? टू। इन दोनों को मैंने एक एज से कनेक्ट कर दिया। ठीक है? अब अब हमें ये कनेक्ट करने के बाद अब क्या करना है? Prufer Code का जो एज हमने कनेक्ट करी है Prufer Code में से, उस वाले एलिमेंट को हम ड्रॉप कर देंगे। ठीक है? और जो आर में जो फ़र्स्ट एलिमेंट जो कनेक्ट हुआ है, उसको हम आर में से ड्रॉप कर देंगे और साथ में उसको हम Prufer Code के लास्ट में उसे हम इंसर्ट कर देंगे। ठीक है? तो अपना नया Prufer Code क्या बनेगा? पी वन नाम देते हैं इसे। तो देखो फाइव था कनेक्ट हो गया, उसको हमने ड्रॉप कर दिया तो ये फाइव तो चला गया। तो बचा कौन सा? दूसरा वाला फाइव फिर वन फिर एट फिर थ्री फिर फोर फिर से फाइव और लास्ट में जो आर का कनेक्ट हुआ है, उसको क्या करना है? आर में से हटा करके Prufer Code के लास्ट में इंसर्ट कर देना है। तो कौन इंसर्ट हो जाएगा? टू। तो ये बन गया पी वन। अब फिर से हमें एक नया आर वन बनाना पड़ेगा। तो इस पी वन को अगर मैं Prufer Code मानूं, न्यू Prufer Code, तो इसके लिए न्यू आर वन क्या होगा? वन इसमें है, टू भी इसमें आ गया, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स नहीं है, तो सिक्स हम इसमें डालेंगे, सेवन भी नहीं है, सेवन भी यहाँ आएगा, एट इसमें है, नाइन इसमें नहीं है, तो नाइन भी इधर आ जाएगा। तो ये बन गया हमारा आर वन। अब हमें क्या करना है, वही स्टेप रिपीट, इसका फ़र्स्ट एलिमेंट और आर वन का फ़र्स्ट एलिमेंट हमें कनेक्ट करना है। ठीक है, तो इसका फ़र्स्ट एलिमेंट फाइव है और आर वन का फ़र्स्ट एलिमेंट सिक्स है। तो देखो फिफ्थ नोड यहाँ पर ऑलरेडी है, इसको मैं किससे कनेक्ट कर दूँ? सिक्स से। तो मुझे फाइव और एक नोड है सिक्स, इन दोनों के बीच में एक एज बनानी है जो मैंने बना दी। ओके, नेक्स्ट स्टेप क्या है कि इसके, इस वाले एलिमेंट को हमें क्या करना पड़ेगा, ड्रॉप, और इस वाले एलिमेंट को हमें ड्रॉप करके पहुंचाना होगा एट दी एंड. तो न्यू Prufer Code जनरेट होगा, उसको हम नाम दे लेते हैं पी टू। तो देखो फाइव हो गया ड्रॉप, बचा कौन? One eight three फोर फाइव टू और एक नया कौन आया? सिक्स अब इसके करस्पॉन्डिंग हम फिर से एक are to बनाएँगे। उसमें वो एलिमेंट्स होंगे जो P2 में नहीं है। तो देखो P2 में वन है टू भी है थ्री भी है फोर भी है फाइव भी है सिक्स भी है सेवन नहीं है और नाइन नहीं है। ठीक है? तो वही प्रोसेस रिपीट करनी है। मुझे अब वन पी टू का फ़र्स्ट एलिमेंट वन और are to का फ़र्स्ट एलिमेंट सेवन इन दोनों के बीच में एक एच बनानी होगी। अब देखो, ये जो लेबल ट्री है, इसमें ना तो वन है और ना ही सेवन तो हम एक रफली बना के रख लेते हैं कि हमारा वन और सेवन भी क्या है कनेक्टेड है। ठीक है? अब हम इसको लीव कर, इसको ड्रॉप कर देंगे और इसको एट दी एंड पहुँचा देंगे। तो अब हमारा पी थ्री बन के तैयार हो जाएगा। वो क्या होगा? Eight three four five two six और एंड में कौन पहुँच गया? सेवन। अब इसके लिए करस्पॉन्डिंग आर थ्री हम क्या क्या बनेगा? देखो, इसमें वन नहीं है तो इधर वन आ जाएगा। टू है थ्री है फोर है फाइव है सिक्स है सेवन है एट है और नाइन नहीं है तो नाइन आ जाएगा यहाँ पर। तो उसी प्रोसेस को रिपीट करेंगे तो हमारे जो स्टेप्स बनेंगे वो होंगे ये। तो उन स्टेप्स को रिपीट करते हुए हमारे R six P six R six का एक पेयर बन जाएगा। तो अब मैं आपको एक्सप्लेन कर दूँ तो इसमें एट था एट और वन के बीच में एक एज बना दी हमने। हम्म, इसको रफली साइड में रखा है क्योंकि हमें पता नहीं ये दोनों कैसे कनेक्टेड हैं। और एट को ड्रॉप करा वन को एट दी एंड पहुँचाया तो हमें पी फोर मिला। पी फोर में थ्री और एट के बीच में एक एज बनी ये रही। थ्री को ड्रॉप करा एट को एट दी लास्ट पहुँचाया और पी फाइव बना। पी फाइव में फोर और थ्री के बीच में एक एज बनी फोर और थ्री के बीच में फोर को ड्रॉप करा थ्री को एट दी एंड पहुँचाया तो पी सिक्स बना। तो अब पी सिक्स में फाइव और फोर के बीच में एक एज बनेगी मतलब मुझे एक यहाँ पर वर्टेक्स ऐड करनी पड़ेगी फाइव और यहाँ से मुझे ड्रॉप करना होगा फाइव को और फोर को एट दी एंड पहुँचाना होगा। तो पी सेवन जो स्टेप बनेगा वो ये होगा two six seven one eight three और लास्ट में कौन आ जाएगा? फोर। अब आर सेवन वो जो इसमें नहीं है तो देखो इसमें वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव नहीं है तो फाइव यहाँ लिख लेंगे। सिक्स है, सेवन है, एट है, नाइन नहीं है तो नाइन यहाँ आ जाएगा। अभी हम कब तक रिपीट करेंगे? तो हमें जब तक रिपीट करना है, जब तक हमारा एक आइट्रेशन कंप्लीट ना हो जाए। आइट्रेशन कंप्लीट होने का मतलब अगर मैं आपसे बोलूँ कि जो हमारा ओरिजिनल Prufer Code था, मतलब जो हमारा पी था, वो कितना था? यही तो था five five one eight three four five, यही तो ओरिजिनल पी था। तो जो पी वन निकल के आया उसमें कौन एंटर करा? किसने एंटर कर एंट्री ली पी वन के अंदर? टू ने। अब जो पी सेवन है उसमें टॉप पर कौन आ गया? टू। तो इसी स्टेप पे हमें रुक जाना है, मतलब जो हमारा एक आइट्रेशन था, जो टू लास्ट में था, वो अब फ्रंट पर आ गया। तो मतलब एक आइट्रेशन कंप्लीट हो गया और हमें यहाँ पर रुक जाना है। अभी आर सेवन में दो एलिमेंट्स बचे हैं, फाइव और नाइन। तो हमें क्या करना है, इन दोनों को कनेक्ट कर देंगे। तो वेयर is five, ये रहा फाइव। अब ये जो फाइव है ये किससे कनेक्टेड है? नाइन से। अब आप देखिए, इसको मैं ऐसे भी कर सकती थी कि फोर को डायरेक्ट यहाँ फाइव से कनेक्ट कर दूँ, लेकिन मैंने रफली बनाया है, इसलिए आप हमारा कनेक्शन पॉइंट कहाँ आ रहा है? फाइव पर। फाइव इधर भी है और फाइव इधर भी है। तो ये रफली हमने लेबल ट्री ड्रॉ कर ली कि फाइव से हमारे कनेक्टेड हैं टू, सिक्स, फोर और नाइन। तो अब हम इसको फेयर करेंगे तो देखते हैं क्या बनेगी फाइनल लेबल ट्री। तो फाइनल लेबल ट्री के लिए हमारा कनेक्शन पॉइंट कौन है? फाइव। फाइव से कौन कौन कनेक्टेड है? टू है, सिक्स है, इधर फोर है और नाइन है, है ना। अब इनको कनेक्ट करना है। फोर के साथ बाकी ये सब कनेक्टेड है, फोर से थ्री, थ्री से एट, एट से वन एंड वन से सेवन। तो फोर से थ्री, थ्री से एट, एट से वन एंड फाइनली वन से सेवन। तो ये जो हमारी ट्री है ये हमारी फाइनल लेबल ट्री हो सकती है। आप चाहो तो इसके बहुत सारे कॉम्बिनेशंस भी बना सकते हो, फोर को यहाँ कर दो, ऐसे घुमा के बना दो, तो वो डिपेंड करेगा आप कैसे ड्रॉ करते हो। बाकी जो कनेक्शंस होंगे कि कौन-कौन सी नोड्स कनेक्टेड हैं वो यही हमेशा सेम रहेंगे। तो एक सडन वीडियो थी एक व्यूअर की रिक्वेस्ट पर, और अगर आपको रीचेक करना है कि हमारी लेबल ट्री सही बनी है तो आप दो मिनट के अंदर Prufer Code निकाल सकते हैं। I hope you all like it. Thank you.